एक तरफ नीतीश कुमार जहां लगातार विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए हैं, Bihar में जिस तरह की चर्चाएं चल रही हैं उसमें नीतीश कुमार का अपर हैंड है। सरकार बहुत स्मूथली चल रही है, लेकिन इसके साथ साथ एक और मामला है जो कहीं ना कहीं एक तरफ नीतीश कुमार को परेशान भी कर रहा है। नीतीश कुमार के पास एक बड़ा मौका था जब वो अपने आप को स्थापित करने के लिए और एक माइलस्टोन लगाने के लिए तैयारी कर रहे थे। जातीय जनगणना को लेकर के जिस तरह से नीतीश कुमार को खाली हाथ लौटना पड़ा था केंद्र से, नरेंद्र मोदी ने जातीय जनगणना कराने से इनकार कर दिया था। उसके साथ साथ इसकी चर्चाएं भी खूब हुई। आपने देखा होगा कि संसद भवन में भी जब जम करके इस पर चर्चाएं हुई, डिबेट हुआ, लेकिन उसके बावजूद भी केंद्र सरकार ने जातीय जनगणना पर टस से मस नहीं होना स्वीकार किया। इसके साथ साथ आपको बता दें कि नीतीश कुमार भी जीत पर अड़ गए थे और उन्होंने Bihar में जातीय जनगणना कराने के लिए शुरुआत कर दी। इसके लिए उन्होंने जो ज़रूरी था वो कदम भी उठाए। Bihar के जातीय जनगणना सर्वे पर केंद्र सरकार ने सोमवार यानी 28 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल किया है। आपको बता दें कि लगातार चल रही थी ये मामला और इस मामले में नीतीश कुमार को ऐसा लगता था कि जातीय जनगणना कराने के बाद वो विपक्ष को और मजबूत कर सकेंगे और लोगों को ये जानकारी मिल जाएगी कि किस जाति की संख्या कितनी है। Bihar में जातीय जातिगत सर्वेक्षण का पहला चरण 21 जनवरी को ही पूरा हो गया था, लेकिन पटना हाई कोर्ट ने Bihar सरकार को इस सर्वे की अनुमति नहीं दी थी कि वो सार्वजनिक करे। इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती भी दी गई थी। उसके बाद मामला बढ़ता चला गया। Bihar में जातिगत सर्वे पर केंद्र सरकार ने सोमवार को यानी कि आज 28 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल किया है। केंद्र ने इसको लेकर के जो जवाब दाखिल किया है उसके अनुसार कहा है कि संविधान के तहत जनगणना केंद्रीय सूची का विषय है। से, सेंसस एक्ट 1948 के तहत केंद्र सरकार को पूरे देश या देश के किसी हिस्से में जनगणना कराने का अधिकार है। कोई भी राज्य सरकार या अन्य संस्था जनगणना नहीं करवा सकती है। इससे पहले आपको बता दें कि इस मामले को लेकर के संसद भवन में भी काफ़ी चर्चा चली है। इस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में 21 अगस्त को सुनवाई हुई थी। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वह इस प्रक्रिया पर अब तक रोक नहीं लगाएंगे जब तक कि वे याचिकाकर्ता इसके खिलाफ ठोस आधार नहीं देते हैं। आज जब इस विषय पर बहस हो रही थी तो सुप्रीम कोर्ट ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता की ओर से केंद्र का जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगने के बाद इस मामले को आज यानी 28 अगस्त की तारीख तय की थी। दरअसल Bihar में जातिगत सर, सर्वेक्षण का पहला चरण 21 जनवरी को पूरा हो गया है और उसके बाद से लगातार ये चर्चाएं चल रही थी कि जातीय जनगणना नहीं हो पाएगी, लेकिन Bihar सरकार ने जातीय जनगणना के लिए पहला चरण पूरा कर लिया है, फाइनल स्टेज में था और इसको लेकर के नीतीश कुमार और उनके साथ साथ जितनी भी पार्टियां हैं सभी आसान्वित थी। हालांकि भारतीय जनता पार्टी लगातार कह रही है कि वो भी जातीय जनगणना के विरोध में नहीं है, लोगों को पता चलना चाहिए कि उनकी जाति की संख्या कितनी है। लेकिन समय को लेकर के और चुनाव को लेकर के ये सारी बातें कहीं ना कहीं कही जा रही है कि इस पर विराम लगने की पूरी पूरी संभावना है। नीतीश कुमार का ये सारा प्रयास हो सकता है कि कहीं ना कहीं ध्वस्त भी हो सकता है। अब देखना होगा कि अगली सुनवाई जब होती है तो क्या निकल करके आता है, लेकिन तत्काल तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि केंद्र सरकार ने जातीय जनगणना पर विराम लगवा दिया है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।